गर्मी शुरू हो चुकी है तो ऐसे में ठंडी ठंडी आइसक्रीम खानी तो बनती ही है, इसलिए मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Custard Icecream बनाने की एकदम आसान सी रेसिपी। इसके लिए हमने लिया है कस्टर्ड पाउडर, जो आपको किसी भी शॉप पर या ऑनलाइन आसानी से मिल जाती है। तो यहाँ पर हम लेंगे दो चम्मच कस्टर्ड पाउडर और इसमें मिलाएँगे वन थर्ड कप दूध। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। ध्यान रहे दूध ठंडा ही हो, अगर दूध गर्म होगा तो कस्टर्ड पाउडर अच्छे से नहीं मिलेगा। तो इसे एक बार अच्छी तरह से घोल लेंगे। अब चलिए फिर कढ़ाई रख दीजिए गैस पर और इसमें हम डालेंगे दो कप प्योर दूध और दूध को अच्छी तरह से उबलने देंगे। दूध में उबाल आ चुका है तो इसे एक बार स्टर कर देंगे। और अब हम इसमें मिला रहे हैं आधा कप शक्कर। शक्कर आप कम और ज़्यादा कर सकते हैं। शक्कर को भी दूध में अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने कस्टर्ड पाउडर वाला मिक्स दूध रखा था और इसे एक बार चला लेंगे, नहीं तो ये गाढ़ा अंदर बैठा रहता है। तो इस तरह से हमने इसे मिक्स करके दूध में मिला दिया है और इसे लगातार चलाते हुए पका लेंगे। इसे पकाने में हमें कुल पंद्रह मिनट लगे हैं और मीडियम आंच पर। इस तरह से आप देख सकते हैं कि ये लगातार गाढ़ा होते जा रहा है। तो मैं आपको बता दूँ कि इसकी कंसिस्टेंसी कैसी होनी चाहिए जिससे कि एकदम परफेक्ट आइसक्रीम बनकर तैयार होगी। देखिए इस तरह से ये एकदम परफेक्ट रेडी हो चुका है। तो अब हम इसे एक बाउल में पलट करके इसे फ्रिज में एक घंटा के लिए रख देंगे, जिससे कि ये ठंडी हो जाएगी। और अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं एक कप Whipping Cream. इसे हमने व्हिप्ड कर लिया है और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और Whipping Cream हम कैसे बनाते हैं, इसे कैसे व्हिप्ड करते हैं, इसका मैंने वीडियो डाला हुआ है, तो उसका लिंक मैं आपको दे दूँगी, आप उसे देख सकते हैं। इसे दो मिनट तक अच्छी तरह से व्हिप्ड कर लेंगे। ये देखिए आइसक्रीम का मिक्सचर अच्छी तरह से रेडी हो चुका है। अब हम इसे एक टिफ़िन बॉक्स में पलट देंगे और इसे सारी रात के लिए फ्रिज में जमा देंगे। और इसे ढकना ना भूलें, क्योंकि अगर हम इसे नहीं ढकते हैं तो आइसक्रीम जो है वो बर्फ़ जम जाती है। तो इसे ढक करके जब हम जमाएंगे तो बहुत ही सॉफ्ट आइसक्रीम तैयार होगी। जिस तरह से हम शॉप से लाते हैं बिल्कुल उसी तरह की आइसक्रीम ये बनकर तैयार होगी। हमने इसी में कोई भी मिलावटी रंग नहीं मिलाया है। ये बहुत ही स्वादिष्ट आइसक्रीम बन करके तैयार होगी। आप इसे एक बार ज़रूर घर पे ट्राई करें। और इसे अब हम ढक्कन लगा करके जमने के लिए रख देंगे सारी रात।
आइसक्रीम बहुत अच्छी तरह से जम चुकी है तो अब हम इसे एक स्कूप के द्वारा निकालेंगे। बहुत ही सॉफ्ट आइसक्रीम है। देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, जिस तरह से आप शॉप पर देखते हैं, ये इस तरह से देखिए लाइंस किस तरह से आइसक्रीम पर आई हुई है और बहुत ही सॉफ्ट टेस्टी आइसक्रीम बन करके तैयार हुई है, यकीन मानिए। और आप इस तरह से घर पे अगर बनाएंगे तो बच्चों के लिए ये बहुत ही हेल्दी और टेस्टी आइसक्रीम बन करके तैयार होगी। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो इसे अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलेंगे एक नई इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।